Hi this is AATISH KAPADIA और मैं पेश करने जा रहा हूं लेखक के तौर पे कुछ आप बीती, कुछ अपने अनुभव, लेकिन एक काल्पनिक कलाकार Jignesh Bhansali के जरिए। तो पेश है Jignesh Bhansali.
नमस्ते, myself Jignesh Bhanushali from Baroda. मैं एक लेखक हूं। <laughs> नहीं नहीं, मेरी हंसती हुई खुशहाल शक्ल पे मत जाइए, मैं सच में एक लेखक हूं। हाँ तो जो, हालांकि आपका अनुमान इतना गलत भी नहीं है। वो क्या है कि बच्चा रोते हुए पैदा होता है तो डॉक्टर कहते हैं मुबारक हो आपको बाबा या बेबी हुई। लेकिन अगर बच्चा बहुत ज्यादा रोते हुए पैदा होता है तो डॉक्टर कहता है मुबारक हो आपको लेखक हुआ है। <laughs> अभी उस दिन मैं मेरे फ्रेंड आशीष के घर गया था, तो आशीष बोला पापा ये मेरा फ्रेंड जिग्नेश लेखक है लेखक। तो पापा बोले अच्छा तो फिर खाना खिला के भेजना बेचारे को। अभी लेखक मतलब क्या हमेशा भूखा ही होगा? आजकल के नए नए लेखक तो क्या क्या नहीं खाते, producer के ऑफिस के धक्के, फिर get me some laddu drama ऐसा बोलने वाली चैनल ईपी की गालियां। एक दिन मैं ऐसे ही घर पे वड़ा पाव खा रहा था तो मेरी मम्मी की सहेली आई और बोली Jignesh what do you do? मैंने कहा मासी आई राइट। तो मासी बोली दैट्स ऑल? मैंने फट से बोल दिया नहीं नहीं मासी, साइड में मैं ऑनलाइन रमी भी खेलता हूं और ड्राई डे के दिन मैं जू बीच पे जाके इलीगल बियर भी बेचता हूं। तो मासी बोली थैंक गॉड, मैं तो डर गई थी बेटा। हालांकि सारे रिश्तेदार ऐसे डरते नहीं है, कुछ लोग खुश भी होते हैं। मेरा कजिन ब्रदर विशाल भाई मुझे फोन करके बोला सो जिग्नेश सुना है तू तो लेखक बन गया है भेंडी। मैंने कहा हाँ। तो विशाल भाई बोले अच्छा सुन, मेरा बेटा प्रीतुल फर्स्ट स्टैंडर्ड में है स्कूल में, तो तू उसका इंग्लिश का निबंध लिख के दे इंग्लिश में, और निबंध का विषय है माई सेल्फ। सोचो अभी प्रीतुल का स्कूल का फर्स्ट स्टैंडर्ड का माई सेल्फ का निबंध मैं लिख के दूं। मैंने जानबूझ के लिखा myself, my name Jignesh Bhansali, age 22, Monday to Friday I watch interesting and intelligent stuff, Saturday Sunday I watch Hindi film. अभी आज विशाल भाई 2020 में ऐसा निबंध लिखने को बोलेंगे ना तो मैं लिखूंगा myself, name Jignesh Sheela Bhansali, age 52, Monday to Friday I like to watch Radha Bahu, main lead of TV serial Saas Bani Sautan, वजन उसका दो ton. Because from the past 13 years Radha Bahu is saying the same dialogue, माजी रसोड़े में मैं नहीं थी, मिक्सर ग्राइंडर का ढक्कन खुला रख के उसके अंदर चटनी पीसूं, उतनी ढक्कन नहीं हूं मैं माजी, नहीं हूं। रिटर्न बाय मी।
My everyday weekday hobbies are calling up producer and begging के please show my name in the beginning of TV serial title before the name of creative head and sub assistant executive supervising producer's name and telling the channel EP के अलिया भाई cutting one dialogue page number 4 dialogue number 11 is not going to increase your TRP. अभी एक दिन ना मुझे मेरी दक्षा मासी मिली सड़क पे, तो मुझे बोली, ए जिगू जिगू मेरे बबलू को डालना तेरी लाइन में, उसको ना राइटिंग में घुसा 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 घुसा, तो ऐसे बोली जैसे अपनी राइटिंग की लाइन जो है वो बहुत बड़ा बिस्तर है और उनका बबलू चद्दर का किनारा जिसको मैं घुसाऊं घुसाऊं। मैंने पूछा मासी बबलू लिखता है, उसको कुछ लिखना आता है? तो मासी बोली हो क्या डायलॉग लिखता है मेरा बबलू। अभी कभी खुशी कभी गम देख रहा था तो उसमें अमिताभ बच्चन बोले, उससे पहले बबलू बोल गया कि कह दिया तो कह दिया तो कह दिया तो कह दिया तो कह दिया। मैंने कहा मासी ये तो याददाश्त हुई, याद शक्ति। तो मासी बोली मेरी बात सुन, वो फिल्म है ना थैंक यू सॉरी मच, उसकी सीक्वल बन रही है thank you sorry much returns again and again and again and again, उसकी स्टोरी स्क्रीन प्ले में तो डाल तो बबलू को। मैंने हाथ जोड़े, मैंने कहा मासी इस पिक्चर में स्टोरी स्क्रीन प्ले होते ही नहीं है, इसका मेन कलाकार पासा, खत्म हुआ तेरा तमाशा, इज्जत पे हाथ डाली तो हाथ तोड़ूंगा, रिश्वत घूस खाई तो दांत तोड़ूंगा, अभी मैं तो भड़कला जाके कॉफी कड़कला, ऐसा बोलता रहता है। और बाकी के छह सात जो कलाकार हैं वो लोग वो जोर जोर से मुंह बना के व्हाट्सएप के जोक सुनाते रहते हैं फॉरेन लोकेशन पे। तो मासी बोली अच्छा वेब सीरीज, वेब सीरीज में तो तू कुछ कर बबलू का, वो जो उत्तर भारत के प्रांत पे और मुंबई की अंडरबेली पे जो वेब सीरीज बनती है ना उसमें डालना, उसमें घुसा घुसा मेरे बबलू को। बबलू क्या गालियां लिखता है जिग्नेश, माँ की, बहन की, बॉस की, फिर वो अंग्रेजी गाली जो डक के साथ राइम करती है वो भी लिखता है। मुझे बहुत गुस्सा आया, मैंने कहा मासी इनफ, हाँ? वेब सीरीज में सिर्फ गालियां ही नहीं होती, सेक्स सीन, गे सीन, मुंबई की झुपड़पट्टियों में भागम भाग सीन, मुंह में से खाना थूकना सीन। अरे कोई कोई वेब सीरीज में तो कोई कोई लोग साफ सुथरे भी होते हैं, नहाए धोए, जो एंड तक जिंदा बचते हैं। अभी मासी को क्या लगता है कि अगर आप सफल हो तो आप फेमस हो। अरे भाई लेखक और फेमस, इन दो शब्दों का क्या लेना देना। अभी उस दिन मेरा फ्रेंड है वो नॉवेल राइटर, उसने मुझे फोन करके बोला जिग्नेश मैं फेमस बन गया। मैंने कहा चल झूठे हैं, तू तो शरीफ है, तेरे खिलाफ तो किसी ने मीटू की शिकायत भी नहीं की है, तो तू फेमस कैसे? तो चिराग बोला नहीं नहीं, मेरी नोवेल पे से पिक्चर बनने जा रही है और पिक्चर खत्म हो जाने पर एंड टाइटल में very very loosely based on a small book written by Chirag Bhagwat ऐसी क्रेडिट भी मिलेगी। अरे पॉज करके देखेगा ना तू जिग्नेश तो मेरा नाम पढ़ भी पाएगा तू कभी कभी।
उस दिन एक लेखक के तौर पे मैं अंदर से बहुत रोया था, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, क्योंकि क्या है भाइयों बहनों, एक लेखक के लिए रोने की सबसे बड़ी वजह होती है उसकी क्रेडिट। अलिया भाई, बीज किसी का भी हो लेकिन स्क्रिप्ट की मां होता है लेखक। तो भाइयों ने बहनों, लेखक के लिए रोने की वजह, एक मिनट, एक एक फोन, हेलो, हाँ Jignesh Bhansali speaking. Yes, I am the writer of famous TV serial होश ना खबर है ये कैसा असर है, तुमसे मिलने के बाद दिलबर, तुमसे मिलने के बाद दिलबर, दिलबर दिलबर, हाँ दिलबर दिलबर, दिलबर दिलबर, हाँ दिलबर दिलबर, सीजन टू स्पीकिंग। हाँ जी मैं लेखक हूँ, हाँ लिखने वाला लेखक ले, हाँ हाँ किधर भी लिखता हूँ, पेपर पे, लैपटॉप पे, टॉयलेट में बैठ के वॉल पे। हाँ नहीं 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 नहीं, आपके घर खर्च का हिसाब और लॉन्ड्री का हिसाब वो नहीं लिखता मैं, उसका चालू नहीं किया है मैंने अभी साइड में दो writer को बिठा के। अरे भाई writer को थोड़ी रिस्पेक्ट तो दो। हेलो, रिस्पेक्ट मांगी तो फोन काट डाला, ऐसा है। लेकिन अभी writer बने हो तो भुगतो।
Hi, this is AATISH KAPADIA, and all the nonsense that I've just spoken is entirely my own, and SWA is not in any way responsible for what I've said. If I've hurt the sentiments of anyone who's touchy or uh, lacks the sense of humor to laugh at his or herself, then I sincerely apologize. Jai Hind, Jai Maharashtra, and Jai Ho Writer.